नमस्कार, आज के इस रोजगार मेले में जिन अभ्यार्थियों को सरकारी सेवा के नियूप्ति पत्र मिले हैं, उन सभी को बहुत बहुत बधाई आज आप सभी ने कड़े परिश्रम के बाद ये सफलता हासिल की हैं, आपका चैन लाखों और ब्यार्थियों के बीच से किया गया है इसलिए इस सफलता का आपके जीवन में बहुत बड़ा महत्म है आज चारों तरफ देश में गणेच उत्सव की धूम चल रही है इस पावन काल में आप सभी के नए जीवन का स्री गणेश हो रहा है भगवान गणेश सिद्धी के देवता है मेरी कामना है कि आपकी सेवाओं का संकल्प राश के लक्षों को सिद्धी तक ले जाएगा साथियों आज हमारा देश अईतिहासिक उपलब्दियां और फैसलों का साक्षी बन रहा है कुछ दिन पहले ही नारी शक्ती बंदन अधिनियम के रूप में देश की आधी आबादी को बहुत बड़ी ताकत मिली है तीस वर्सों से महिला आरक्षन का जो विशय लंबित था वो अब रिकोर्ड वोटों के साथ दोनों सदनों से पास हुआ है आप कल्पना कीजिए कि कितनी बड़ी उपलब्दी है ये मांग तब से हो रही थी जब आप लोगों में से जादा तर लोगों का जन्म भी नहीं हुआ होगा इन देश की नई संसद के पहले सत्र में हुआ है एक तरह से नई संसद में देश के नए भविष्ट की शुरुवात हुई है साथियों आज इस रोजगार मेले में भी हमारी बेटियों को बड़ी संख्या में नियूक्ति पत्र मिले हैं आज भारत की बेटियां स्पेस से स्पोर्ट तक अनेक नए किर्टिमान बना रही है मुझे नारी शक्ती की सफलता पर बहुत बहुत गवरव होता है सरकार की नीती भी यही है कि नारी शक्ती के लिए नए नए द्वार खोल दे जाएं हमारी बेटियां अब देश के ससस्त्र बलों में कमिशन लेकर राष्ट सिवा के राष्टे पर आगे बढ़ रही है हम सभी का अनुभव है कि नारी शक्ती ने हमेशा नई उर्जा के साथ हर छेत्र में बढ़लाव किया है हमारी आधी आबादी के लिए सरकार का सूसासन और बहतर हो इसके लिए आपको नए आइडियाज पर काम करना चाहिए साथियों आज 21 सदी के भारत की आकाशा है बहुत उची है हमारे समाज की सरकार से अपेशा है बहुत ज़्यादा है आप खुद देख रहे हैं कि नया भारत आज क्या कमाल कर रहा है यह वो भारत है जिसने कुछ दिनों पहले चंद्रमा पर अपना तिरंगा लहराया है इस नए भारत के सपने बहुत उचे हैं देश ने 2047 तक विख्सिद भारत बनने का संकल पलिया है अगले कुछ वर्षों में हम तीसरी सबसे बड़ी एकॉड़ोमी बनने वाले हैं आज जब देश में इतना कुछ हो रहा है तो उसमें हर सरकारी कर्मचारी की भूमी का बहुत जादा बढ़ने वाली है आपको हमेशा सिटीजन फर्स की भावना से काम करना है आप तो एक एस्टी जनरेशन का हिस्सा है जो टेकनोलोजी के साथ बड़ी हुई है जो गेजेट्स आपके पेरेंट्स मुश्किल से ऑपरेट कर पाते हैं आपने खिलोनों की तरह उनका इस्तवाल किया है टेकनोलोजी से ही सहस्ता को अब आपको अपने कारिक्षत्र में इस्तमाल करना है हमें सोचना होगा कि हम गवनस में भी टेकनोलोजी की मदद से कैसा नया सुधार कर सकते हैं आपको देखना होगा कि अपने अपने क्षेत्रों में आप कैसे टेकनोलोजी के जरिये एफिसेंची को और इंप्रूव कर सकते हैं साथियों टेकनोलोजी कल ट्रांस्फोर्मेशन से गवननस कैसे आसान होती हैं आपने बीते नव सानों में देखा है पहले रेल की टिकेट लेने के लिए बूकिंग काउंटर्स पर लाइन लगती थी टेकनोलोजी ने ये मुश्किल आसान कर दी आधार कार, डिजिटल लॉकर और EKYC डॉक्यूमेंटेशन की कॉम्प्लेक्सिटी खतम कर दी गैस सिलिंडर की बूकिंग से लेकर इलेक्टिसिटी बील के पेमेंट तक अब सब एप पर होने लगा है डिबीटी के जरिये सरकारी योजनाओं का पैसा सीधे लोगों के एकाउंट में पहुँच रहा है डिजी यात्रा से हमारा आना जाना आसान हुआ है यानि टेकनोलोजी से करप्शन घटा है क्रेडिबिलिटी बढ़ी है कॉम्प्लेक्सिटी घटी है कमफट बढ़ा है आपको इस दिशा में और ज्यादा से ज्यादा काम करना है गरीबों की हर जरुरत हमारी पॉलिसिस ने बड़े से बड़ा लक्ष हासिल करने का रास्ता तैयार किया है हमारी नीतिया नए माइंड सेट कॉंस्टन मॉनिटरिंग मिशन मोड इंप्लिमेंटेशन और मास पार्टिशिपेशन पर अधारित है नव वर्षों में सरकार ने मिशन मोड पर नीतियों को लागू किया है चाहे स्वच्छ भारत हो या जल जीवन मिशन इन सभी योजनाओं में हंड्रेट परसंट सेटुरेशन के लक्ष पर काम किया जा रहा है सरकार के हर स्थर पर स्किम्स की मोनिटरिंग हो रही है खुद मैं भी प्रगती प्लेटफॉर्म के द्वारा प्रोजेक्स की प्रोग्रेस पर नजर रखता हूँ इन प्रयासों के बीच केंद्रत सरकार की योजनाओं को जमीन पर उतारने की सबसे बड़ी जिम्मेदारी आप सभी नवन यूक्त सरकारी कर्मचारियों पर है जब आप जैसे लाखों युवां सरकारी सेवाओं से जुड़ते हैं तो नीतियों को लागू करने की स्पीड और स्केल भी बढ़ जाता है इससे सरकार के बहार भी रोजगार के उसर तयार होते हैं साथ साथ काम काज की नई व्यवस्था भी बनती है साथियों वैश्विक अर्थिववस्थाओं में मुश्किलों के बीच आज भारत की जीडिपी तेजी से बढ़ रही है हमारे प्रोडक्शन और एक्सपूर्ट दोनों में बड़ी बुरुद्धी हुई है देश आज अपने आधुनिक इंफ्रास्रेक्टर पर जीतना निवेश कर रहा है वो पहले कभी नहीं किया गया आज देश में नए नए सेक्टर्स का विस्तार हो रहा है आज रिन्योबल एनर्जी और्गेनिक फार्मिंग डिफेंस और परेटन समेथ कई सेक्टरों में अभूत्परवत तेजी दिख रही है मोबाइल फोन से एरक्राप केरियर तक कुरोना वैक्सिन से फाइटर जेड्स तक भारत के आतमंदिर भर अभ्यान के ताकत सब के सामने है ऐसा माना जा रहा है कि दो हजार पचीस तक अकेले भारत की स्पेस एकोनोमी ही साथ हजार करोड से बड़ी हो जाएगी यानि आज देश के युवाओं के लिए लगातार नए नए अवसर बन रहे हैं रोजगार की नए संभावनाए बन रही है साथियों आज हादी के अमरित काल में अगले पचीस साल जितने एहम है उतना ही आपका अगले पचीस साल का केरियर अहम है आपको टीम वर्क को सरवोच्च प्रात्मिक्ता देनी है आपने देखा है इसी महिने इस देश में जी ट्वेंटी बैठकों का सफल आयोजन पुरा हुआ है दिल्ली समेत देश के साथ सहरों में दो सो से जादा बैठके आयोजित की गई इस दोरान विदेशी महमानों ने हमारे देश की विविद्वता के रंग देखे जी ट्वेंटी हमारी परंपरा, संकल्प और आतिथ्य भावना का आयोजन बना जी ट्वेंटी समिट की सफलता भी पब्लीक और प्राइबेट सेक्टर के अलग-अलग विवागों की सफलता है सभी ने इस आयोजन के लिए एक टीम के रुप में काम किया मुझे खुशी है कि आज आप भी सरकारी कमिचारियों की टीम इंडिया का हिस्सा बनने जा रहे हैं साथियों आप सभी को देश की विकास यात्रा में सरकार के साथ सीधे जुड़कर काम करने का आउसर मिला है मेरा आप से आगरह है यात्रा में आप सीखते रहनी के मिने आदत को बनाए रखिये ओनलाइन लर्निंग पॉर्टल आई गौड कर्मियोगी के द्वारा आप अपनी पसंद के कोर्शिस से जुड़ सकते हैं मैं चाहता हूं कि आप सभी इस विधा का लाब उठाए एक बार फिर मैं आप सब को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूं भारत के संकल्प को सिद्धी तक लाने के लिए आप सभी को मेरी धेर सारी शुब कामनाए आपके परिवार जनों को भी अनेक अनेक शुब कामनाए बहुत बहुत बढ़ाई है आप स्वयम भी प्रगति करें और आप इन पतीज साल जो आपके भी है और देश के भी है ऐसा रेर कॉंबिनेशन बहुत कम मिलता है आपको मेरा है आईए सात्यों संकल्प लेकर के चल पड़े देश के लिए जी कर दिखाएं देश के लिए कुछ कर के दिखाएं बहुत बहुत सुब कामनाए बहुत बहुत धन्यवाद कर दिखाएं